ओम स्यांति हम सभी को बावा ने सेवा के फिल्ड में रखा है सेवा क्या है? युग परिवर्तन करना सभी को बावा का मेसेज देना न केवल मेसेज देना लेकिन सत्य ज्ञान भी देना सभी को अपने परंपिता से मिलवाना सभी के दुख दर्द, टेंशन, समस्याएं समाप्त करवाना उन्हें गाइड भी करना और उन्हें अच्छे वाइब्रेसंस भी देना वाइब्रेसंस देना हमारी सबसे महत्वपूर्ण सेवा है हम तीनों सेवाएं एक साथ करें वाचा के द्वारा हम ज्ञान देते हैं वो सेवा हमारी चलती है साथ-साथ मनसा के द्वारा सभी को स्रेष्ट वाइब्रेसंस मिलते रहें सुभावनाओं का दान मिलता रहे सब को हमारे पास आते ही ऐसा लगता रहे हम अपने परिवार में आ गए हम वहीं आ गए जहां हमें आना चाहिए था मन सा वाइब्रेशन सम प्रकर्ति को भी देते रहें वायु मन्डल को पावन बनाने के लिए भी देते रहें ये दूसरी सेवा हमारी चलती रहे और तीसरी सेवा है कर्मना कर्मना यग सेवा भी है कर्म ना यग में हम किसी भी तरह का कारिय करते हैं या अपने घर को ही यग्य मान कर काम करते हैं तो यग्य सेवा हो जाती है लेकिन जब हम कर्म शेत्र पर रहते हैं तो हमारी धार्नाएं, हमारा गुण, स्वरूप जीवन, हमारी प्योरिटी हमारी श्रेश द्रस्टी दूसरों को बहुत कुछ सिखाए उनकी सेवा करे काम तो सभी संसार में करते हैं लेकिन जब वो हमें कारिये करते देखें तो ये महसूस करें ये कितने हलके हैं ये तो ऐसे काम करते हैं जैसे कि मानों कुछ करते ही न हो संसार में समस्याएं तो सब के ही सामने आती हैं पर जब वो हमें देखें तो उन्हें महसुस हो कि ये कितने तनाव से मुक्त हैं, ये कितने पावरफुल हैं समस्याओं को पार करने में ये कितने समर्थ हैं हमें भी वैसा ही होना चाहिए जब वो आपको परिवार में रहते देखें तो ये देखें के परिवार में तो सभी रहते हैं पर इनके परिवार में कितना प्यार है कितनी अंडरिस्टेंडिंग है कितना खुसी का माहूल है कितना एक दूसरे के सभी लोग सहयोगी है सब एक दूसरे का सम्मान करते हैं, बड़ा हलकावा तवन है परिवार में, मैं पन मेरा तू तू मैं मैं क्रोध एंकार इससी मुक्त हैं, हमारा ऐसा परिवारिक जीवन देखकर बहुत बड़ी सेवा होती है, तो हम हर तरह की सेवा लगातार करते चलें, जितना हम गुंड स् बनते जाएंगे, दूसरों पर हमारी अमिट छाप पड़ेगी, और दूसरे लोग इससे कुछ ना कुछ प्रेणा अवस्य लेंगे, साथ-साथ अपनी दिंचरिया में, दस मिनट सबेरे, दस मिनट स्याम को, इस अंसार को, या प्रकर्ती को, दुखी आत्माओं को, या वा उनकी मदद करें, भले ही रोगों के जिम्मेदार, वो स्वयम रहे हों, उन्हेंने कोई विकर्म किये हों, या वर्तमान में गलती की हो, लेकिन हमारा कर्तब है, अब उन्हें मदद करना, तो ये सभी सेवाएं हमारी चलती रहें, ये तीनों तरह की सेवा, सारा दिन चले, इसको ही कहते हैं, एक साथ तीनों तरह की सेवा करना, और मानलो हम किसी को समझा रहे हैं, परदर्शनी समझा रहे हैं, तो समझाते हुए आत्मिक दर्श्टी रखना, ये हमारे परिवार के देवकुल की आत्माय आई हैं, इस गुड फिलिंग में रहना, और चलते फिरते अभी उसी समय हमारे गुणों की चाप दूसरों पर पढ़ती रहे, ऐसा रहना, ये हैं तीनों तरह की सेवा एक साथ करना, तो आज सारा दिन हम सभी विशेश रूप से गलोब को वाइब्रेशन सदेंगे, मैं मास्टर सर्व सक्तिवान, पूर्व जात्मा हूं, मेरे सामन छरा दिने हैं गलोब, बाबा की किर ने मुझ पर फडर रही हैं और मुझ मेरे मस्तक से निकल कर जा रही हैं, पूरे गलोब को, जैसे अब गलोब काला हो गया है और उसका रंग ओल्डन होता जा रहा है, ऐसे गलोब को वईब्रेशन सो बार बार देंगे, ये सारे संसार क vibrations पहुंचाने की stress शेवा होगी Om Shanti